नमस्कार दोस्तों, नमः शिवाय। जीवन ज्योति चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों 2022 में दिवाली का पर्व कब मनाया जाए, क्योंकि सूर्य ग्रहण लग रहा है, इस वजह से काफी दुविधा की स्थिति बनी हुई है, क्योंकि सूर्य ग्रहण में हम इतना बड़ा पर्व, इतना बड़ा त्योहार, दीपों का त्योहार हम नहीं मना सकते हैं। तो आइए जानते हैं कि कब कौन सा त्योहार, धनतेरस से लेकर गोवर्धन पूजा और भाई दूज तक का त्योहार कब कब मनाना उचित होगा और इसका समय क्या होगा, इसका मुहूर्त क्या होगा। आइए इस वीडियो में हम सब जानेंगे इन सभी त्योहारों के बारे में और सारी दुविधाएं दूर हो जाएंगी। तो वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा और सभी त्योहारों की तारीख, समय और उसका मुहूर्त इस वीडियो में आप सभी लोग जानेंगे। तो दोस्तों, यदि मेरे चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। वीडियो यदि पसंद आता है तो इसे लाइक और शेयर भी कीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। दोस्तों, वैसे तो 2022 में 25 अक्टूबर और 24 अक्टूबर को लेकर काफी कंफ्यूजन की स्थिति बनी हुई है, क्योंकि 25 अक्टूबर को सूर्य ग्रहण लग रहा है और यह सूर्य ग्रहण भारत में विद्यमान है। तो आइए जान लेते हैं कि हम दिवाली कब मनाएं और कब शुभ होगा। तो 25 अक्टूबर को सूर्य ग्रहण है तो हम दिवाली 24 अक्टूबर को ही मनाएंगे। वैसे देखा जाए नियम के अनुसार तो 24 को नरक चतुर्दशी है और इस दिन हम नरक चतुर्दशी का त्योहार मनाते हैं, छोटी दिवाली मनाते हैं, परंतु इस वर्ष हम छोटी दिवाली और बड़ी दिवाली एक ही दिन मनाएंगे। तो इस बात को आप बिल्कुल कंफर्म समझ लीजिए कि 24 अक्टूबर को ही दिवाली हम लोगों को मनानी है। अब इसका शुभ समय क्या है, जो कि लक्ष्मी पूजन का सबसे ज्यादा महत्व होता है, इसका शुभ समय क्या है, किस समय में हम लक्ष्मी पूजन करें। तो मैं बता देती हूँ कि आप लक्ष्मी पूजन शाम को छह बज के तिरपन मिनट से लेकर आठ बज के सोलह मिनट तक कर सकते हैं। यह बहुत ही अच्छा मुहूर्त है। आप लक्ष्मी जी की, गणेश जी की पूजा कीजिए और माँ लक्ष्मी को अपने घर में आमंत्रित कीजिए और उन्हें अपने घर में विराजमान कीजिए। तो यह समय आप जान लीजिए, छह बज के तिरपन मिनट से आठ बज के सोलह मिनट रात तक का समय होगा। इसे आप नोट कर लीजिएगा। अब बात आती है कि धनतेरस कब मनाया जाए, धनतेरस का समय कब है और तिथि इसकी कब से प्रारंभ हो रही है। वैसे तो जब नियम से देखा जाए तो जब 24 को हम लोग दिवाली मना रहे हैं तो 23 को धनतेरस नहीं मनाना चाहिए था, क्योंकि 23 को चतुर्दशी होनी चाहिए थी, लेकिन सूर्य ग्रहण की वजह से ऐसा स्थिति ऐसी आ रही है कि हम चतुर्दशी के दिन ही दिवाली मना रहे हैं। तो हम धनतेरस मनाएंगे 23 अक्टूबर को, क्योंकि 22 को मैं सही सही समय बता देती हूँ कि 22 को छह बजकर एक मिनट तक द्वादशी तिथि है, इसके बाद त्रयोदशी प्रारंभ हो रही है।
और दूसरी बात, उदया तिथि को लेकर हमारे हिंदू पंचांग में त्योहार उदया तिथि को लेकर मनाए जाते हैं, तो 22 को कोई सवाल ही नहीं उठता है। 23 को छह बज के चार मिनट तक त्रयोदशी तिथि रहने वाली है। तो आप इस तरह से 23 को धनतेरस का त्योहार मना सकते हैं। इसका मैं शुभ मुहूर्त भी बता देती हूँ कि शुभ मुहूर्त में आप पूजा करिए और जो भी आप बर्तन, सोना, चांदी, तांबा, पीतल खरीदते हैं, जिसको कि खरीदना बहुत ही शुभ होता है, मिट्टी के बर्तनों को भी खरीदना, मिट्टी की मूर्ति को भी खरीदना बहुत ही शुभ होता है, उसका भी समय मैं बता देती हूँ। धनतेरस के दिन 23 अक्टूबर को धनतेरस मनाया जाएगा, ये क्लियर समझ लीजिए। और इसका समय क्या होगा, पांच बजकर तैंतालीस मिनट से लेकर छह बजकर छह मिनट तक इसका पूजा का मुहूर्त बहुत ही अच्छा है। इस समय में आप कोई भी सामान खरीद भी सकते हैं और पूजन भी कर सकते हैं। फिर क्या समय आता है, प्रदोष काल का जो समय आता है वो पांच तैंतालीस से लेकर आठ सत्रह तक रहेगा। इस समय में भी आप पूजन कर सकते हैं और अपनी जो भी नई वस्तुएं खरीदना चाहते हैं इसे खरीद सकते हैं। तो दोस्तों, धनतेरस और दिवाली तो पूरी तरह से क्लियर हो गई। अब बात आती है भाई दूज की और गोवर्धन पूजा की। अब भाई दूज किस दिन मनाया जाएगा, उदया तिथि कब पड़ रही है, तो भाई दूज 26 को 3 बजे तक प्रतिपदा तिथि है, उसके बाद द्वितीया लग रही है शाम को, तो उदया तिथि नहीं मिल रही है हमें, तो हम लोग 27 को भाई दूज मनाएंगे। और 27 तारीख को इसका शुभ मुहूर्त तिलक करने का, भाई पूजा करने का क्या होने वाला है, यह भी आप लोग जान लीजिए। इसका शुभ मुहूर्त होने वाला है सुबह साढ़े दस बजे से लेके शाम 3 बजे तक। और उसके बाद यदि इस समय में भाई टीका नहीं कर पाते हैं, भाई पूजन नहीं कर पाते हैं, तो शाम साढ़े चार से लेकर छह तक का भी समय अच्छा है, इस समय भी आप कर सकते हैं। तो दोस्तों, भाई दूज का जो तारीख है इसे आप कंफर्म जान लीजिए कि 27 अक्टूबर को है। 26 को हम लोग गोवर्धन पूजा अन्नकूट करेंगे, 24 को हम लोग दिवाली मनाएंगे और 23 को धनतेरस मनाएंगे, जिसका कि समय भी मैंने इस वीडियो में बता दिया है, आप नोट कर लीजिएगा। और 25 को तो जैसा कि सभी लोग जानते हैं सूर्य ग्रहण लग रहा है, जो कि भारत में भी पूरी तरह विद्यमान है, तो इसलिए हम त्योहार उस दिन नहीं मना सकते हैं। तो दोस्तों, आशा करती हूँ कि इस प्रकार से मैं बहुत ही कम समय में आसानी से मैंने बताया है, सारी चीजें आप लोगों को समझ में आ गई होंगी। वीडियो यदि पसंद आता है तो इसे लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। फिर मिलती हूँ अगली वीडियो में, जिसमें कि मैं लक्ष्मी पूजा की पूरी विधि सरल और साधारण घर पे कैसे की जाती है विधि, वो मैं बताऊंगी। इसके पहले मेरा वीडियो आ चुका है संपूर्ण पूजन सामग्री का, जिसमें कि आप यदि उसे देखते हैं, उसको नोट करते हैं, तो आपको किसी भी सामग्री की कमी नहीं पड़ेगी। यदि आपको पसंद आता है मेरा वीडियो तो एक बार जरूर चेकआउट करिएगा मेरे चैनल पे और संपूर्ण पूजा सामग्री लिस्ट को एक बार जरूर देखिएगा। धन्यवाद दोस्तों, नमः शिवाय।